तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग डिटेल्स रिव्यू करने वाले Tata Nifty 200 alpha 30 index fund का। दोस्तों ये index fund जल्द ही मार्केट के अंदर आपको ओपन होते देखने को मिल जाएगा। आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग इस फंड के बारे में सभी इंपॉर्टेंट डिटेल्स के बारे में जानेंगे, जैसे कि इस फंड का बेंचमार्क क्या रहने वाला है, इस फंड के मैनेजर्स कौन है, ये फंड किन कंपनियों के अंदर इन्वेस्टमेंट करेगा, किन सेक्टर को ये फंड टारगेट करेगा, इसका एनएवी का प्राइस क्या रहने वाला है, इस फंड से जो भी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन रहेगी हम इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और इस फंड के बारे में डिटेल्स में जान लेते हैं। किसी भी new NFO के बारे में जानने के लिए आपको गूगल में आना है। यहाँ पे आपको सर्च करना होगा money mint idea dot com. जैसे आप money mint idea dot com search करेंगे ये वाली वेबसाइट आपके सामने आ जाएगी। इस वेबसाइट के ऊपर आना है और यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन है new NFO fund, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो मनी मिंट आइडिया के NFO वाले फंड के ऊपर आप आ जाएंगे। यहाँ पे देखिए इस फंड से रिलेटेड सभी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे शो कर दी जाएगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप ये वो कंपनी है जिसकी हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो आपको इसके ऊपर यहाँ पे देखिए क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको पेज को नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे इस फंड से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। यहाँ पे अगर हम लोग इस स्कीम की बात करें तो ये स्कीम एक ओपन एंडेड टाइप की स्कीम रहती है। ये रेप्लिकेट करेगी, यहाँ पे ट्रैकिंग करेगी nifty 200 alpha 30 index TRI को। तो जो भी रिटर्न्स रहेंगे वो इसी के हिसाब से मिलने वाले हैं। किन कंपनियों के अंदर ये फंड इन्वेस्ट करने वाला है इसके बारे में आगे हम लोग डिटेल्स में जानेंगे। यहाँ पे हमें उन कंपनियों की डिटेल दी जाती है जो इस फंड का बेंचमार्क रहने वाली है और ज्यादातर जो इस फंड का पैसा रहेगा वो इन्हीं कंपनियों के अंदर इन्वेस्ट होने वाला है। तो पहली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर आरईसी लिमिटेड आ जाता है। ये ग्रीन एनर्जी सेक्टर्स के अंदर फाइनेंस करने का काम करती है। इस इंडेक्स के अंदर सबसे ज्यादा वेटेज इसी का रहने वाला है, फाइव पॉइंट डबल सेवन इसका वेटेज रहने वाला है। दूसरी कंपनी की बात करें तो पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन, इस कंपनी का वेटेज यहाँ पे फाइव पॉइंट थ्री एट रहने वाला है। थर्ड कंपनी की बात करें तो यहाँ पे एक टाटा की कंपनी निकल के आती है ट्रेंट लिमिटेड करके, इसका वेटेज फाइव परसेंट से अबव रहने वाला है। इसके साथ ही एक एनर्जी की कंपनी फिर आ जाती है भारत हेवी इलेक्ट्रिकल, इसका वेटेज यहाँ पे फाइव परसेंट रहने वाला है। इसके साथ ही भारत इलेक्ट्रॉनिक्स निकल के आ जाती है। ऐसी जो पॉपुलर कंपनियां एनर्जी सेक्टर्स के अंदर वो कंपनियां इस फंड के अंदर हमें ज्यादा देखने को मिल जाती है। यहाँ पे अगर हम लोग इस NFO की इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें और इसके बेंचमार्क की बात करें तो ये फंड फॉलो करेगा Tata Nifty 200 alpha 30 index fund को। इसका जो प्राइस रहेगा वो दस रुपए पर यूनिट रहने वाला है, यानी कि आपकी जो एनएवी रहेगी उसका प्राइस यहाँ पे दस रुपए रहने वाला है। स्कीम के टाइप की बात करें तो ये एक ओपन एंडेड टाइप की स्कीम रहने वाली, यानी आप कभी भी यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते और कभी भी अपना पैसा विड्रॉ कर सकते। अगर आप टाइम ड्यूरेशन के पहले अपना पैसा यहाँ से विड्रॉ करेंगे तो आपको कुछ छोटे मोटे चार्जेस यहाँ पे देने पड़ सकते हैं।
इस एनएफओ की ओपनिंग डेट की बात करें तो ये एनएफओ 19 अगस्त से ओपन हो जाएगा। क्लोजिंग डेट की बात करें तो 2 सितंबर यानी अगले महीने तक ये फंड चालू रहने वाला है। अगर आप इस एनएफओ के अंदर अप्लाई करते हैं और आपको अलॉटमेंट मिलती है तो 5 सितंबर को आप अपनी अलॉटमेंट ट्रैक कर पाएंगे। कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पे ये फंड इंडेक्स टाइप का एक फंड रहने वाला है, यानी ये फंड सिर्फ इंडेक्स को फॉलो करेगा। तो जो भी इसका इंडेक्स रहेगा ये फंड उसी को फॉलो करेगा। मिनिमम इन्वेस्टमेंट आपका स्टार्टिंग में पांच हजार रुपए का रहने वाला है। इस फंड का यहाँ पे कोई भी लॉकिंग पीरियड नहीं है। इस फंड के अंदर जो आपका रिस्क रहने वाला है वो वेरी हाई रहने वाला है, तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे हमें फंड की और कुछ डिटेल दी जाती है, यानी इस फंड के अगर हम लोग एग्जिट लोड की बात करें तो 0.25 यहाँ पे रहने वाला है। अगर यहाँ पे आप 15 दिन के पहले विड्रॉ करेंगे यानी आपको अलॉटमेंट मिल जाती है, 15 दिन के पहले आप इसको सेल करेंगे तो आपको एग्जिट लोड यहाँ पे पे करना होगा। एंट्री लोड इस फंड का कुछ भी नहीं रहने वाला है। यहाँ पे आप स्टाम्प ड्यूटी देख सकते हैं। मिनिमम जो इन्वेस्टमेंट रहेगी वो पांच हजार रुपए रहेगी। जैसे ही आपका मिनिमम इन्वेस्टमेंट कंप्लीट हो जाता है फिर इसके अंदर आप सौ रुपए से अपना जो है एसआईपी स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हमें इस फंड के एसेट अलोकेशंस के बारे में बताया जाता है। तो ये फंड यहाँ पे फॉलो करेगा nifty 200 alpha 30 index को। तो जो भी फंड का पैसा रहेगा वो पंचानवे परसेंट तक इसी इंडेक्स के अंदर इन्वेस्ट किया जाएगा और मैक्सिमम जो इन्वेस्टमेंट रहेगी वो 100 परसेंट तक जाएगी। रिस्क की प्रोफाइल वेरी हाई है, यानी आपकी कैपिटल्स यहाँ पे हमेशा रिस्क पे रहने वाली है। अगर इन फंड मैनेजर्स को लगता है कि मनी मार्केट या मनी इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड या किसी और म्यूचुअल फंड के अंदर इन्हें अपॉर्चुनिटीज नजर आती है तो ये कम से कम अमाउंट यहाँ पे जीरो करेंगे। देन इन्हें लगता है तो सिर्फ पांच परसेंट तक जो फंड का पैसा रहेगा इन्वेस्ट करने के बारे में सोच सकते हैं। यहाँ पे हमें फंड मैनेजर्स के बारे में बताया जाता है। तो यहाँ पे आप उन फंड मैनेजर्स की डिटेल देख सकते हैं जो इस फंड को मैनेज करेंगे। उनका यहाँ पे आप क्वालिफिकेशन देख सकते हैं, उनका क्या एक्सपीरियंस है इंडस्ट्री के अंदर, वो सारी चीजें आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे हमें उन सेक्टर के बारे में बताया जाता है जो इस फंड के अंदर कवर होने वाले हैं। तो जो कैपिटल गुड्स रहेगा उसका 24 परसेंट रहने वाला है। फाइनेंशियल सर्विस जैसे H D F C bank, I C I C I bank, S B I bank, उनका शेयर यहाँ पे 17 परसेंट रहने वाला है। हेल्थ केयर इंडस्ट्रीज की बात करें तो उसका शेयर यहाँ पे 10 परसेंट रहने वाला है। ऑटोमोबाइल और ऑटो कंपोनेंट बनाने वाली कंपनी की बात करें तो मोटा माटी उनका भी 10 परसेंट रहने वाला है। ऑयल एंड गैस ऐसी कई सारी कंपनियों के आप परसेंटेज यहाँ पे देख सकते हैं। जो भी फंड मैनेजर रहेंगे इसी रेशो में और इसी कैटेगरी के अंदर वो लोग इन्वेस्ट करने वाले हैं। यहाँ पे अगर हम लोग इस index fund के रिटर्न्स की बात करें तो इस फंड ने कुछ इस तरीके के रिटर्न दिए हैं। अगर आपने इस फंड के अंदर तीन महीने के अंदर इन्वेस्ट किया है तो आपको कुछ 5.13 परसेंट के रिटर्न मिलेंगे। यहाँ पे अगर आपने सिक्स मंथ पहले इन्वेस्ट किया है तो उनका 40 परसेंट तक रिटर्न बन चुका है। जिन लोगों ने एक साल पहले इस फंड के अंदर इन्वेस्ट किया उनका रिटर्न यहाँ पे टाइम से भी ज़्यादा उन्हें देखने को मिल चुका है। जो लोग इस फंड के अंदर पाँच साल से बने हैं उनका चौंतीस परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न है। अगर हम लोग इस इंडेक्स की जर्नी को देखें तो इसके अंदर आपको ऑलमोस्ट जब से ये फंड स्टार्ट हुआ है बीस परसेंट से ज़्यादा रिटर्न देखने को मिले हैं। तो आप भी ये मान के चल सकते हैं कि अगर आप इस फंड के अंदर इन्वेस्टेड रहते हैं तो आपको भी कुछ इस तरह के रिटर्न देखने को मिल सकते हैं। अभी डिपेंड करेगा कि मार्केट की जर्नी कैसी रहती है, मार्केट के अंदर वॉलेटाइल कितना रहता है मार्केट, उस हिसाब से आपको रिटर्न देखने को मिल जाएंगे। इसके साथ ही अगर आप अपनी अलॉटमेंट चेक करना चाह रहे हैं तो आप केम्स की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके अपनी अलॉटमेंट यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे लगता है इस एनएफओ से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन आपको मिल चुकी होगी। फिर भी अगर आप इस एनएफओ के बारे में डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो आप मनी मिंट आइडिया के ऊपर विजिट करके इस फंड के बारे में सभी इंपॉर्टेंट डिटेल्स खुद से भी यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोग को काफी अच्छा लगा होगा। फिर भी अगर आपका कोई सवाल हो या कुछ चीजें आपको नहीं समझ आ रही तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करिएगा, मैं कोशिश करूंगा चैनल पर रिप्लाई देने की। चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। चलिए धन्यवाद।